विदर्भ को अलग राज्य का दर्जा दिलाने की मांग के साथ और किसानों एवं भूमिहीनों की दुर्दशा को उजागर करने के लिए पीबीआई विदर्भ द्वारा आज संविधान चौक पर आंदोलन किया गया है, जिसमें पृथक विदर्भ की मांग की गई है। ऐसी जानकारी पीबीआई के राष्ट्रीय संयोजक आचार्य संतोषानंद अवधूत द्वारा दी गई है। इस क्षेत्र को राज्य का दर्जा देने की मांग का एक मजबूत आधार है। शुरू से ही विदर्भ की लगातार उपेक्षा की जाती रही है। महाराष्ट्र के बजट का बहुत कम हिस्सा विदर्भ को आवंटित किया जाता है, जो इस क्षेत्र की जरूरतों को पूरा करने के लिए पर्याप्त नहीं होता है। महाराष्ट्र के खनिजों और वन संरक्षण विदर्भ में होने के बावजूद भी विदर्भ का औद्योगिक विकास अपर्याप्त है। विदर्भ का अधिकांश कोयला और अन्य खनिज संसाधन राज्य के और देश के अन्य हिस्सों में भेज दिए जाते हैं, जिसके कारण इस क्षेत्र में बिजली की कमी और अन्य उद्योगों का विकास कम हो गया है। पिछले पंद्रह वर्षों में विदर्भ के 11 जिलों में पैंतालीस हजार से अधिक किसानों ने आत्महत्या की है। कृषि की स्थिति दयनीय है और इस क्षेत्र में उद्योगों का पूर्ण अभाव है। अब तक सभी राज्य सरकारें विदर्भ के लोगों की जरूरतों और आकांक्षाओं के प्रति असंवेदनशील रही है। इसीलिए बीपीआई विदर्भ को पूर्ण राज्य का दर्जा देने की मांग करती है, ऐसा पीबीआई के राष्ट्रीय संयोजक आचार्य संतोषानंद अवधूत द्वारा कहा गया।
जो विदर्भ की जनता की जो बहुत पुरानी मांग है और जायज़ मांग है, जिसकी पूर्ति नहीं हो रही है, उस चीज़ को, उस मांग को और मजबूती से सरकार के सामने रखने के लिए आया हूँ। और इसमें हमारे प्रिय केदार, अरुण केदार जी, जो जय विदर्भ पार्टी के अध्यक्ष हैं, हमारे सहयोगी हैं। मैं चाहता हूँ कि विदर्भ राज्य, जिसकी आज सबसे ज़्यादा ज़रूरत है विदर्भवासियों को, जहाँ पर किसी चीज़ की कमी नहीं है, फिर भी यहाँ के लोग गरीब हैं, यहाँ के किसान आत्महत्याएं करते हैं और पिछले पंद्रह वर्षों में पैंतालीस हज़ार किसान आत्महत्या कर चुके हैं, जो विश्व में एक रिकॉर्ड है। कहीं भी इतना किसानों ने आत्महत्याएं नहीं की हैं। यहाँ पर बिजली की कमी नहीं, कोयला की कमी नहीं, खनिज पदार्थों की कमी नहीं, वन संपदा की कमी नहीं। कमी किस चीज़ की है? विदर्भ का शासन विदर्भवासियों के हाथ में नहीं है।
साथ ही उन्होंने कहा कि विदर्भ राज्य की मांग बहुत पुरानी है। यहाँ तक कि भारतवर्ष के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने भी 1920 में nagpur अधिवेशन में पृथक विदर्भ राज्य की मांग का समर्थन किया था। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि कई हालिया आंदोलन के परिणाम स्वरूप में तेलंगाना, उत्तराखंड, झारखंड, छत्तीसगढ़ जैसे छोटे राज्यों का गठन हुआ है, तो विदर्भ को उसका हक क्यों नहीं मिल रहा है। इसीलिए आज पीबीआई द्वारा पृथक विदर्भ राज्य की मांग करते हुए आंदोलन किया गया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur।